Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 28 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, Railway of state, PCS, जहां पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Who was the first women जज in the Supreme Court of India? Bharat के सर्वोच्च न्यायालय में पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? ऑप्शंस हैं रूमा पाल, रंजना देसाई, फातिमा बीवी या फिर सुजाता मनोहर। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current Affairs funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Exercise Surya Kiran between India and Nepal held at which place? Bharat और नेपाल के बीच सूर्य किरण अभ्यास किस स्थान पर आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, पिथौरागढ़। आपको जानना चाहिए, नेपाल आर्मी और इंडियन आर्मी ने हाल ही में एक्सरसाइज सूर्य किरण के सेवनटीन्थ एडिशन को संपन्न किया है पिथौरागढ़ उत्तराखंड में। आपको बता दें, एक एनुअल डिफेंस एक्सरसाइज है जो कि दोनों ही कंट्रीज़ के बीच अल्टरनेटिवली कंडक्ट की जाती है। इंडियन आर्मी की ओर से कुमाऊं रेजिमेंट ने इस एक्सरसाइज में भारत को रिप्रेजेंट किया, वहीं नेपाल आर्मी कंटिजेंट को रिप्रेजेंट किया गया है तारादल बटालियन के द्वारा। Prime Minister Narendra Modi flew a sortie in the indigenously designed, developed and manufactured light combat aircraft Tejas. In which city did the demonstration take place? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वदेशी रूप से डिजाइन, विकसित और निर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजान, तेजस में उड़ान भरी। यह उड़ान कहाँ से भरी गई? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, बेंगलुरु।
आपको जाना चाहिए हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो Tejas twin seat light combat fighter aircraft है, तो इसकी शॉर्टी जो है की है। शॉर्टी मतलब एक संक्षिप्त यात्रा, ठीक है। तो इसमें फ्लू किए हैं, इसमें उड़े हैं और ये एक indigenously designed, developed and manufactured aircraft है भारत का ही। और ये जो शॉर्टी है, ये संक्षिप्त यात्रा रही, संक्षिप्त में मतलब कुछ ही देर की, ये की गई aircraft systems testing establishment Bengaluru में। आपको जाना चाहिए 30 मिनट की जो ये शॉर्टी रही, इसमें जो ये फाइटर एयरक्राफ्ट है तेजस, इसकी क्या कैपेबिलिटीज़ हैं ये डिमॉन्स्ट्रेट की गई प्राइम मिनिस्टर के सामने। और इस तरह से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर बने हैं जिन्होंने जो है एक फाइटर एयरक्राफ्ट में जो है इस तरह से शॉर्टी पूरी की है। आपको जानना चाहिए जो तेजस एयरक्राफ्ट का फर्स्ट वर्जन है ये 2016 में इंडियन एयरफोर्स में इंडक्ट किया गया था और करंट में 2 स्क्वाड्रन्स ऑफ IAF, 45 squadron और 18 स्क्वाड्रन ये फुली ऑपरेशनल हैं इस LCA तेजस के साथ। Which of the following was the highest milk producing state during 2022-23? 2022-23 के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सबसे अधिक दूध उत्पादक राज्य था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। आपको जानना चाहिए कि union minister for fisheries, animal husbandry and dairying Parshottam Rupala, इन्होंने बेसिक एनिमल हस्बेंड्री स्टैटिस्टिक्स 2023 जारी की हैं, मिल्क, एग, मीट और वूल प्रोडक्शन संबंधित 2022-23 के लिए। और ये एनिमल इंटीग्रेटेड सैंपल सर्वे जो कि मार्च 2022 से फरवरी 2023 के बीच कंडक्ट किया गया उस पर बेस्ड है। और कहाँ ये स्टैटिस्टिक लॉन्च की गई? गुवाहाटी में। इसमें बताया गया है कि जो टोटल मिल्क प्रोडक्शन हमारी कंट्री में 2022-23 के दौरान ये 230.58 मिलियन टन्स रहा है। हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट 2022-23 में उत्तर प्रदेश रहा है, जिसका टोटल मिल्क प्रोडक्शन में 15.72% शेयर है। बात करते हैं एग प्रोडक्शन की, तो 138.38 बिलियन नंबर्स एग 2022-23 में जो है प्रोड्यूस किए गए और major contribution total egg production में आंध्र प्रदेश से आया है 20.13%। नेक्स्ट है मीट प्रोडक्शन, तो कितना मीट प्रोड्यूस किया गया? 9.77 मिलियन टन्स 2022-23 के दौरान और मेजर कंट्रीब्यूशन रहा इसमें उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट कैटेगरी वूल प्रोडक्शन की है, ये 33.61 मिलियन केजी रहा है 2022-23 के दौरान और जो मेजर कंट्रीब्यूशन रहा वो राजस्थान से रहा है fifty, forty seven point nine eight percent. Which city receive 2023 sustainable transport award? किस शहर को 2023 सतत परिवहन पुरस्कार प्राप्त हुआ? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है पेरिस।
देखिए general assembly, UN general assembly ने 26 नवंबर को वर्ल्ड सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट डे मनाया है to recognise the crucial role of secure, cost effective, accessible and environmentally sustainable transportation system. इसी दौरान जो 2023 सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट अवार्ड है ये पेरिस फ्रांस को दिया गया है। वहीं जो सिटीज़ हैं जिनको रिकॉग्नाइज किया गया कि हाँ इन्होंने भी काफ़ी अच्छा कार्य किया है, उनमें भुवनेश्वर भी है भारत से। Which day is celebrated on twenty six of November? छब्बीस नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है कॉन्स्टिट्यूशन डे। आपको जाना चाहिए हर साल 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा अडॉप्ट किया गया था। और जो कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है इसने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कब किया? उन उन्नीस सौ उनचास में, इसी दिन 26 नवंबर को। और ये कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कब इफेक्टिव हुआ? 26 जनवरी 1950 को। 2015 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया कि हम 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे के तौर पर मनाएंगे। और इसी मौके पर इस बार प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने जो फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इनका स्टैचू सुप्रीम कोर्ट के परिसर में अनावरण किया है स्टैचू का। एक क्वेश्चन देखिएगा, ये सिविल सर्विसेज में पूछा गया 2023 में, बेसिक सा क्वेश्चन है। देखिए पहला स्टेटमेंट पढ़ेंगे, the constitution day is celebrated on twenty six November every year to promote constitution values among citizen, बिल्कुल सही है, है ना। और दूसरा स्टेटमेंट देखेंगे, on twenty six November nineteen forty nine the constitution the Constituent Assembly of India set up a drafting committee under the chairmanship of Dr. B R Ambedkar to prepare a draft constitution of India. तो ये रॉन्ग हो गया, क्योंकि अभी हमने यहाँ पर देखिए क्या पढ़ा कि इस दिन जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन को एडॉप्ट किया था। तो कमेटी तो पहले ही बन चुकी थी, ठीक है, अडॉप्ट किया था। तो इस तरह से इसका जो सही आंसर होगा वो, वो होगा option C, statement first is correct but statement second is incorrect. National Gopal Ratna awards are conferred on which day? राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार किस दिन प्रदान किए जाते हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है नवंबर 26। देखिए 26 नवंबर को Bharat national milk day celebrate करता है to commemorate the efforts of doctor Verghese Kurien, जिन्हें father of India white revolution भी कहते हैं। ऑपरेशन फ्लड के लिए जाने जाते हैं, जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट एग्रीकल्चर प्रोग्राम रहा है। Union minister for fisheries, animal husbandry and dairying Parshottam Rupala ने इस मौके पर नेशनल गोपाल रत्न अवार्ड्स भी दिए हैं छब्बीस जनवरी को, छब्बीस नवंबर को। तो छब्बीस नवंबर को ही दिए जाते हैं, ठीक है, नेशनल गोपाल रत्न अवार्ड्स कहाँ पर दिए इन्होंने? गुवाहाटी, आसाम में। तो ये तीन कैटेगरीज में होते हैं, best dairy farmers rearing indigenous cattle buffalo breeds, दूसरा है best dairy cooperative milk producer company dairy farmer producer organisation, तीसरी कैटेगरी आती है बेस्ट आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन टेक्नीशियन। और इसमें जो अवार्ड दिया जाता है फर्स्ट रैंक को पाँच लाख रुपए का दिया जाता है। तो यहाँ पर अवार्ड विनर्स के नाम भी है, जो best dairy farmer rearing indigenous cattle breed में मिला है राम सिंह करनाल हरियाणा। दूसरा है best dairy cooperative society milk producer company, ये मिला है पुलपल्ली क्षीरोपदका सहकरणा संगम लिमिटेड, वायनाड, केरल। और तीसरा है बेस्ट आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन टेक्नीशियन, ये सुमन कुमार शाह को दिया गया है, अरिया बिहार से है ये। Which NBFC has signed a financing pact with Asian Development Bank for 125 million US dollar to support financing in rural and peri-urban areas of India? किस एनबीएफसी ने भारतीय ग्रामीण और उपशहरी क्षेत्रों में वित्त पोषण के लिए एशियाई विकास बैंक के साथ 125 मिलियन डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन ए है एल एन टी फाइनेंस। देखिए एल एन टी फाइनेंस ने एक फाइनेंसिंग पैक्ट साइन किया है एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ। इसकी वैल्यू 125 मिलियन यूएस डॉलर की है, ताकि जो rural and peri urban areas हैं वहाँ पर फाइनेंसिंग की सुविधा प्रोवाइड की जा सके, खास करके महिला जो बोरोवर्स हैं उनके लिए। आपको जाना चाहिए पे ग्लोकल, जो कि एक cross border focused payments platform provider है। इसे हाल ही में आरबीआई से इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिला है कि ये पेमेंट एग्रीगेटर के तौर पर कार्य कर सकती है। ठीक है, ये यहाँ पर इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि ये भी एन, एक एनबीएफसी है। ठीक है, तो एनबीएफसी Current Affairs देख रहे हैं हम। Global venture capital funds Accel Partners and Quona Capital, ये दोनों ही शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक में अपने स्टेक बढ़ाएंगे, 9.99% कर, कर लेंगे दोनों ही ईच, है ना। फिलहाल इन दोनों के ही जो स्टेक है वो 4.99% है इस बैंक में, शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक में। Which bank and UK Export Finance signed a financing program of up to 100 million pound to support Indian MSMEs and corporates for financing their imports from the UK? तो सही आंसर ऑप्शन ए है HSBC India. तो देखिए यहाँ पर जो यूके एक्सपोर्ट फाइनेंस और HSBC India है, इन्होंने भारतीय MSME और कॉर्पोरेट्स को यूके से उनके आया उनके आयात के वित्त पोषण के लिए 100 मिलियन जो है पाउंड तक के वित्त पोषण कार्यक्रम पर हस्ताक्षर किए हैं। तो HSBC India and UK Export Finance, जो कि यूनाइटेड किंगडम की एक एक्सपोर्ट क्रेडिट एजेंसी है, इन्होंने एक फाइनेंशियल प्रोग्राम को जो है हाल ही में साइन किया है 100 मिलियन पाउंड, ताकि जो Indian micro small and medium enterprises हैं उनको सपोर्ट किया जा सके। This partnership is expected to enhance the availability of credit for Indian MSMEs and boost trade ties between the two countries. HSBC India के CEO Hitendra Dave हैं। Which bank has announced a corporate tie-up with Bajaj Allianz Life Insurance Cooperative Limited to dis distribute life insurance products to its customers? किस बैंक ने अपने ग्राहकों को जीवन बीमा उत्पाद वितरित करने के लिए Bajaj Allianz Life Insurance Company Limited के साथ कॉर्पोरेट साझेदारी की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा कर्नाटका बैंक। आपको जानना चाहिए कर्नाटका बैंक ने एक कॉर्पोरेट टाई अप अनाउंस किया है बजाज आलियांज लाइफ इंश्योरेंस के साथ to distribute life insurance products to its customers.
MD and CEO Bajaj Allianz life insurance के तरुण चुग हैं। कर्नाटक बैंक की बात करें, हेडक्वार्टर्स मंगलूर कर्नाटक है। टैगलाइन है your family bank across India और मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ है Shri Krishna Shri Krishnan Harihar Sharma. The RBI has imposed a monetary penalty of what amount on Bank of Baroda for non compliance with certain directions issued by it. RBI ने निर्देशों का अनुपालन न करने पर बैंक ऑफ बड़ौदा पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन है 4.34 करोड़ रुपीस। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 4.34 करोड़ रुपीस की मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है बैंक ऑफ बड़ौदा पर for non compliance with certain directions issued by RBI on creation of a central deposit repository of large common exposure across banks. अब देखिए, ये महत्वपूर्ण है आपके लिए, जो बैंक ऑफ बड़ौदा पर लगाया है। दूसरा लगा है सिटी बैंक पर 5 करोड़ रुपए का, इसका रीज़न देख लेना। और तीसरा लगा है इंडियन ओवरसीज़ बैंक पर 1 करोड़ रुपए का। तो ये महत्वपूर्ण रहते हैं, ये वाले जुर्माने रहते हैं ना। आपने कई बार देखे कि ये इस तरह के क्वेश्चन कराते रहते हैं। तो जो को-, वैसे कोऑपरेटिव बैंक पर लगते हैं वो इतने महत्वपूर्ण नहीं होते आपके एग्जाम के, लेकिन जो ये प्राइवेट सेक्टर या पब्लिक सेक्टर बैंक पर जुर्माना लगता है ना, ये महत्वपूर्ण रहता है। तो इनकी अमाउंट भी याद रखिएगा और रीज़न आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, केवल बैंक याद रखिएगा और किस पर कितने रुपए का लगा है ये याद रखिएगा। तो तीनों महत्वपूर्ण हैं, bank of Baroda, city bank और इंडियन ओवरसीज़ बैंक। वरना जो रीजनल बैंक होते हैं उन पर तो लगते ही रहते हैं जुर्माने। Which country has become chair of International Sugar Organization for 2024? कौन सा देश 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष बन गया है? सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। देखिए, इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन जिसका हेडक्वार्टर्स लंदन में है, इसकी हाल ही में सिक्सटी थर्ड काउंसिल मीटिंग हुई है। इन्होंने अनाउंस किया है कि 2024 के लिए जो हमारा ये चेयर रहेगा, वो जो चेयर कंट्री रहेगी वो इंडिया रहेगी, यानी कि एक अध्यक्ष कंट्री जो रहेगी वो भारत रहेगा। आपको बता दें, इंडिया लार्जेस्ट कंज्यूमर है एंड सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर का पूरे वर्ल्ड में। ये महत्वपूर्ण फैक्ट है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। पूरे वर्ल्ड में जो शुगर कंजम्पशन में हम 15% शेयर है हमारा और प्रोडक्शन में 20%। अच्छा, इसी आर्टिकल में ये भी लिखा हुआ था कि भारत ने 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग विद पेट्रोल हासिल कर लिया 2022-23 में, और भारत थर्ड लार्जेस्ट कंट्री है पूरे वर्ल्ड में एथेनॉल प्रोडक्शन में after USA and Brazil. National Sugar Institute याद रखिएगा कानपुर में है। Which company was conferred with the Economic Times HR World Exceptional Employee Experience Award 2023? किस कंपनी को the Economic Times HR World Exceptional Employee Experience Award 2023 से सम्मानित किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है एनएचपीसी। देखिए, एनएचपीसी को the Economic Times HR World Exceptional Employee Experience Award 2023 दिया गया है in large scale enterprise category, और ये अवार्ड इनको दिया गया एक सेरेमनी में जो कि बेंगलुरु में हुई है। एनएचपीसी की बात करते हैं, chairman and managing director Rajiv Kumar Bishnoi हैं, हेडक्वार्टर्स फरीदाबाद हरियाणा में है।
Hamfest India 2023 held in which city? Hamfest India 2023 किस शहर में आयोजित हुआ? सही आंसर ऑप्शन डी है अहमदाबाद। देखिए minister of state for communication Devu Singh Chauhan, इन्होंने हैमफेस्ट इंडिया 2023 को इनोग्रेट किया है साइंस सिटी अहमदाबाद गुजरात में। Hamfest India 2023 brings together a diverse community of amateur radio operators showcasing the latest innovations, communication techniques and technological advancement. आपको जाना चाहिए जो एमेच्योर रेडियो है यानी कि एच ए एम रेडियो एक पॉपुलर हॉबी है involving use of radio frequency spectrum for non commercial purposes. तो कमर्शियल नहीं होता है ये जो रेडियो प्रोग्राम है, ठीक है, नॉन कमर्शियल पर्पस के लिए होता है। Yantra 2023 international conference held in which city? Yantra 2023 अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित हुआ? सही आंसर ऑप्शन सी है बेंगलुरु। देखिए जब भी आप कोई एग्जाम देने जाए ना तो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो हुई है वो आप ज़रूर पढ़ के जाया करें। ये एक महत्वपूर्ण जो है थीम होता है किसी भी एग्ज़ाम में। एक तो रैंकिंग हो गया, एक ये कॉन्फ्रेंस हो गया, तो ये तो आप बिल्कुल मत छोड़ा करें, ठीक है। जैसे PDF है तो कंट्रोल एफ आपने क्लिक किया और वहाँ पर सर्च बॉक्स आ जाता है, उसमें आपने डाला सबमिट या कॉन्फ्रेंस, तो सारे करंट अफेयर सबमिट से संबंधित आ जाएंगे, तो तुरंत आप उनको जो है एक जल्दी से उनका व्यू लेकर, बर्ड्स आई व्यू लेकर और अपना पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर बेंगलुरु है। चलिए जानते हैं union minister of ports, shipping and waterways and AYUSH Sarbananda Sonowal, इन्होंने हाल ही में national institute of mental health and neuro sciences Bengaluru में yoga and Ayurveda in neuro sciences therapeutics and research approaches यानी कि यंत्र 2023 को अटेंड किया है और इसे जिज्ञासा के साथ मिलकर आयोजित किया गया। आपको बता दें ये जो यंत्र 2023 एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है जो कि इंटीग्रेटिव मेडिसिन से संबंधित है। What is the name of the pollution response exercise conducted by the Indian Coast Guard of Vadinar, Gujarat? Vadinar Gujarat में भारतीय तट रक्षक द्वारा आयोजित प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन ए है नेट पोलरेक्स 9। देखिए ninth national level pollution response exercise net Polrex 9 ये हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड द्वारा वाडिनार गुजरात में आयोजित किया गया। लगभग 31 फॉरेन ऑब्जर्वर्स एंड 80 डेलीगेट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। The Net Polrex 9 accomplished its objective of testing the level of preparedness and coordination between various resource agencies to respond to a marine oil spill invoking provisions of the National Oil Spill Disaster Contingency Plan. Rakesh Pal, Director General हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के। What is the mascot of the first ever Khelo India Para Games 2023? प्रथम खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है उज्ज्वला।
देखिए first ever Khelo India para games 2023 का लोगो एंड मास्कट हाल ही में लॉन्च किया गया न्यू दिल्ली में अनुराग सिंह ठाकुर द्वारा, जो कि union minister of youth affairs and sports है। और ये जो मास्कट है ये है उज्ज्वला। उज्ज्वला एक स्पैरो है, ठीक है, और ये एक सिंबल है दिल्ली प्राइड का। और जो है अगर हम बात करें, ये एक रिमाइंडर है, ठीक है, that strength comes in many forms and the human spirit is unbreakable. सही बात है। A I F F FIFA talent academy opened in which city? A I F F FIFA talent academy किस शहर में खोली गई? सही आंसर ऑप्शन डी है भुवनेश्वर। देखिए उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, इन्होंने A I F F FIFA talent academy का उद्घाटन किया है भुवनेश्वर में। ए I F F मतलब all India football federation and FIFA मतलब इंटरनेशनल एसोसिएशन फुटबॉल फेडरेशन। इन दोनों ने पार्टनरशिप की है उड़ीसा गवर्नमेंट के साथ ये अकेडमी स्टैब्लिश करने के लिए। तो यहाँ पर क्या होगा, 50 talented football players including 15 from Orissa, 50 में से 15 उड़ीसा से रहेंगे, ठीक है, अंडर 14 कैटेगरी उनको सिलेक्ट किया गया जाएगा इस एकेडमी में पूरे देश भर से। और इस एकेडमी को हेड करेंगे फीफा द्वारा अपॉइंटेड कोच और staff. In which year did India's first sounding rocket launch take place in Thumba, Kerala? Kerala के थुम्बा से भारत का पहला साउंडिंग रॉकेट किस वर्ष लॉन्च किया गया था? सही आंसर ऑप्शन सी है 1963। देखिए इंडिया का जो फर्स्ट साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया गया था थुम्बा केरल से, उसकी डायमंड जुबली हाल ही में इसरो द्वारा सेलिब्रेट की गई है। और आपको बता दें जो लॉन्चिंग हुई थी साउंडिंग रॉकेट की, ये 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुई थी। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखिएगा। जब इस तरह की कोई एक नेशनल लेवल का इवेंट होता है, उसकी कोई डायमंड जुबली वगैरह या सिल्वर जुबली मनाई जाती है तो महत्वपूर्ण रहती है। तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो कि union minister of state independent charge science and technology हैं, M O S P M O, personnel public grievances, pension and atomic energy हैं, इन्होंने इस sixtieth year of the first sounding rocket launch का जो ये इवेंट रहा इसको संबोधित किया है। अच्छा, ये कुछ एम जानिएगा, इसी आर्टिकल में थे पीआईबी के। इसरो के एम क्या है? इंडिया का first manned space mission Gaganyaan 2025 तक लॉन्च करना, लूनर सैंपल रिटर्न मिशन, भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि इंडियन स्पेस स्टेशन 2035 तक स्टैब्लिश करना, और first Indian to set foot on the moon by 2040, पहला इंडियन जो मून पर पाँव रखेगा, ठीक है, 2040 तक। तो ये मिशन याद रखिएगा। जैसे मैंने आपको बताया ना, बीच बीच में आते रहते हैं और आप फिर एग्जाम में आते हैं तो ढूंढते हैं कि ये कहाँ होता, कहाँ होता, कहाँ से पढ़ पाते, इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन होती है। जैसे मैंने आपको अभी शुगर का बताया था, एथेनॉल का बताया, प्रोडक्शन के बाहर इतना लार्जेस्ट है, इतना प्रोड्यूस करता है, ये सभी डेटा।
प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Who has Kolkata Knight Riders appoint appointed as their new mentor? Gautam Gambhir. Which country announced permanent closure of embassy in Delhi? Afghanistan. The Joint Arab Islamic Extraordinary Summit occurred in which city? Riyadh, Saudi Arab. Where is the international container transshipment port Galathea Bay located? On Andaman and Nicobar. Who has become the first female Indian car racer to participate in the prestigious British Endurance Championship held in London? Answer is Humaira Mushtaq. ये जम्मू एंड कश्मीर से हैं। आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Eris is a variant of which infectious disease? In which part of the world is the Rothera Research Station located? At present, which nation has the third largest economy in the world by GDP? Which agency published National Nutrition Strategy with vision Kuposhan Mukt Bharat? Which company has launched a deep fake detector called Fake Catcher, which spots blood flow in the pixels of a video to detect deep fakes? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप कमेंट, कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश कीजिएगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे Current Affairs की पेज दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.